तो जब मैंने फिलहाल जो है Acer Aspire 7 Ryzen 5 5500U का रिव्यू कर रहा था, तब बहुत लोगों ने मुझे मैसेज किया और पूछ रहे थे कि ryzen 7 का वेरिएंट कब आएगा 5000U series के साथ। तो Acer Aspire 5 जो है लॉन्च हो चुका है विथ ryzen 7 5700U, तो उसी के ऊपर वीडियो है, तो लास्ट तक वीडियो को देखना आपके लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो चलिए एक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं फ्रेश अपडेट्स करना अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब कर रेड बटन प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करें। तो आपने शायद से टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, जाकर ज्वाइन करो यार, नीचे आप लोग कम्युनिटी पोस्ट में लिंक मिलेगा, लिंक काम ना करे सर्च कर दो यार, फ्रेश अपडेट्स टाइप करना है बस, क्या ज्वाइन बटन प्रेस करो, फ्री है यार, ज्वाइन करो जाकर, ज्वाइन जल्दी। एएमडी की तरफ से AMD Ryzen 7 5700U एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है जो अभी acer ने डाल दिया अपने लैपटॉप के अंदर। उस लैपटॉप को बहुत ज्यादा जो है ना ताकतवर बनाने के लिए उसने ये प्रोसेसर डाला है जो कि है आठ कोर का प्रोसेसर। आप सोच सकते हो कितना ज्यादा अच्छा होने वाला है ये लैपटॉप। तो इस वाले लैपटॉप के प्राइस जो है ना बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है, जो आप जरूर कंसीडर करना चाहोगे इन 2021, और मैं भी कहूंगा कि ये लैपटॉप आप कंसीडर करो। तो चलिए इसके फुल स्पेसिफिकेशन और डिटेल्स जान लेते हैं। यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज किया गया वो है एएमडी की तरफ से AMD Ryzen 7 5700U। आपको आठ कोर देखने को मिल जाती है और यहाँ पे जो है ना बेस क्लॉक 1.8 गीगाहर्ट्ज से लेकर अप टू 4.30 गीगाहर्ट्ज तक देखने को मिल जाती है, तो बहुत ही अच्छा होने वाला है। L2 L3 cache की बात करें तो L2 cash यहाँ पे 4 MB की है और L3 cash यहाँ पे 8 MB की यूज की गई है। और यहाँ पे जो है 7 नैनोमीटर के ऊपर बेस्ड है और TDP इसकी 15 वाट की है, तो ये भी बहुत ज्यादा पावर एफिशिएंट प्रोसेसर होने वाला है। और जो मैक्सिमम टेम्परेचर है ये 105 डिग्री तक जाता है, तो ये एक अच्छा प्रोसेसर है जिसकी टीडीपी लो है तो बैटरी कंजम्पशन भी लो होने वाली है, जो कि हमें Acer Aspire 7 में ऑलरेडी देखने को मिला कि एक Ryzen 5 5500U जो सेम टीडीपी के साथ आता है उसका परफॉर्मेंस इन बैटरी लाइफ बहुत ही अच्छा है, तो ये भी बहुत ही अच्छा हो सकता है। बट कोर्स ज़्यादा है तो थोड़ी आप लोगों को कम बैटरी लाइफ देखने को मिल सकती है। तो चलिए और स्पेसिफिकेशन जो है देख लेते हैं। यहाँ पर रैम की बात करें तो रैम यहाँ पे आप लोगों को आठ जीबी की रैम देखने को मिल जाती है, जो कि आप लोग फर्दर अपग्रेड कर सकते हो, अप टू ट्वेंटी फोर जीबी तक यहाँ पे सपोर्ट करता है, जिसके लिए आप लोग को एक एडिशनल स्लॉट भी मिल जाता है, जो कि आसानी से आप लोग इन फर्दर फ्यूचर अगर आप लोग अपग्रेड करना चाहते हो तो कर सकते हो। उसके बाद स्टोरेज की बात करें तो पांच सौ बारह जीबी की यहाँ पे आप लोग को एनवीएमई एसएसडी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे खास बात क्या है मालूम है, इस वाले लैपटॉप के अंदर आप लोग को एक डेडिकेटेड एचडीडी स्लॉट दिया गया है, जहां पे आप लोग को 2.5 इंच की एचडीडी डाल सकते हो 5400 आरपीएम वाली। ये मुझे बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा। Acer Aspire 7 का जो वर्जन है, अगर acer निकालता विद एन एचडीडी तो सोने पे सुहागा होते हैं यार, सब लोग इसको प्रीफर करते हैं। तो यहाँ पे बहुत लोग हैं जो खटकते हैं तो वो डायरेक्टली यूएसबी से जो है यूज कर सकते हैं, बट उनको इंटरनली चाहिए तो यहाँ पे इंटरनल आप लोग को मिल जाएगा। बट तो यहाँ पे लेकिन 1650 आप लोग को नहीं मिलेगा, यहाँ पे सिर्फ आप लोग को ryzen 7 5700U ही देखने को मिलेगा, जिसके साथ आप लोग को इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ज्यादा हद तक पावरफुल है। तो डिस्प्ले की बात करें, जिसको आप लोग देखोगे ना अपनी आंखों से, उसे कहता है डिस्प्ले। तो डिस्प्ले यहाँ पे 15.6 इंच की full HD IPS display use किया, सेम डिस्प्ले है जो Acer Aspire 7 में था, इसका मैंने रिव्यू करके रखा है, जाकर वो वाला चेक जरूर करना। तो यहाँ पे डिस्प्ले बिल्कुल ही सेम आप लोगों को मिल जाएगी, acer की कम्फी व्यू डिस्प्ले है जिसकी मदद से कलर रिप्रोडक्शन तो अच्छी खासी मुझे देखने को मिलती है। स्पीकर आउटपुट की बात करें तो स्पीकर्स में देखो यार यहाँ पे डिसेंट सा स्पीकर है, उतना ज़्यादा खराब भी नहीं, उतना ज़्यादा अच्छा भी नहीं, एकदम बीच का स्पीकर है जिसका साउंड उतना ज़्यादा हाई नहीं मिलेगा आपको, लो साइड में ही रहेगा। तो प्रीफर करूंगा कि एक स्पीकर आप लोग ब्लूटूथ स्पीकर यूज किया कीजिए तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे सारे अवेलेबल है, वाईफाई 6 की सपोर्ट है, ए एक्स टू हंड्रेड की सपोर्ट आप लोगों को मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को ईथरनेट का जैक भी मिलता है जहाँ पे आप लोग डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो आपकी लैन वगैरह को। और साथ ही साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में यहाँ पे फाइव पॉइंट ओ की ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, तो इन सब में कोई भी इश्यूज यहाँ पे नहीं है। पोर्ट्स के मामले में सारे पोर्ट्स अवेलेबल है यार, जितने भी पोर्ट्स आप लोगों को चाहिए। एक आप लोगों को यूएसबी पोर्ट देखने को मिली है जहां पे पावर ऑफ चार्ज की सपोर्ट है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे एक 3.2 की जेन वन पोर्ट मिलेगी, एक टाइप सी की पोर्ट, एक आप लोगों को 2.0 की पोर्ट, साथ ही साथ जो है यहाँ पे एचडीएमआई की पोर्ट मिलेगी, आर जे फोर्टी फाइव की जैक, थ्री पॉइंट फाइव एम एम की कॉम्बो ऑडियो जैक और यहाँ पे एक आप लोगों को पावर इनपुट की जैक देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे खास उतना कुछ नहीं है जितना कुछ रहना चाहिए एक लैपटॉप में। सेम आप लोगों को Acer Aspire 7 की जितनी भी पोर्ट्स है सेम यहाँ पे आप लोगों को रेप्लिका देखने को मिलती है। कीबोर्ड के मामले में यहाँ पे फुल साइज कीबोर्ड है, नॉर्मली बैकलिट कीबोर्ड आप लोगों को मिलेगी, व्हाइट बैकलिट जिसको आप लोग टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हो, ब्राइटनेस कंट्रोल भी कर सकते हो, जैसा कि same to same Acer Aspire 7 है उसको ही यहाँ पे डाला गया है। और बैटरी यहाँ पे 48 वाट आवर की यूज की गई है, तो 48 वाट आवर 3 सेल की बैटरी होती है, तो लगभग यहाँ पे 12 आवर्स क्लेम करता है, तो सेम आप लोगों को 6 घंटे 7 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। Charging time 1 hour 30 minutes के आसपास है। और यहाँ पर जो वेट है इसकी ये है 1.76 केजीज और इसका प्राइस दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 60,000 रखा गया है, जो कि बहुत ही अच्छा प्राइस है अगर आपको लाइट वेट लैपटॉप चाहिए था। और यहाँ पे आप लोग अपग्रेड ऑप्शंस फुल्ली है, ये आप लोग देख रहे हो ना, अपग्रेड यहाँ पे एचडीडी भी अपग्रेड कर सकते हो, एसएसडी भी अपग्रेड कर सकते हो। वाओ, बहुत ही अच्छी चीज़ है जो कि आप लोग ये 100% कंसिडर कर सकते हो। मेरी मानो इससे पावरफुल लैपटॉप 60,000 में अभी तो मार्केट में फिलहाल नहीं है। लाइट वेट की बात कर रहा हूँ मैं, गेमिंग लैपटॉप की बात नहीं कर रहा हूँ, पहले ही बता दे रहा हूँ। कोई ज्ञानी पुरुष आके मुझे बोलेगा कि 4600H का भी लैपटॉप है फ्रॉम लेनोवो, तो वो ले सकते हो, ले सकते हो यार। आपको हैवी वेट लैपटॉप चाहिए आप ले सकते हो, बट जिसको लाइट वेट लैपटॉप चाहिए वो कंसीडर कर सकता है ये लैपटॉप। मुझे पर्सनली ये वाला लैपटॉप अच्छा लगा इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिकेशन। अगर आप भी इंटरेस्टेड हो जाकर नीचे लिंक है, आप जाकर और कुछ डिटेल देखना है देख सकते हो, बाई करना है वो भी कर सकते हो। अगर बाई करते हो तो चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा और आपको एक अच्छा लैपटॉप मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए पुराने वीडियोस को जाकर चेकआउट करो, बहुत सारे वीडियोस है यार, जाओ देखो, अच्छा लगे लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye.